तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी। आज हम Reasoning की क्लास थर्ड कर रहे हैं जिसमें हम latest number Analogy के सारे क्वेश्चंस यहाँ पे करेंगे। ये जो क्वेश्चंस हैं आपके ये बेहतरीन क्वेश्चन है और SSC cpo 2024 में पूछे गए सारे क्वेश्चन हैं। तो आप सभी को क्या करना है, पहले मैं आप सभी को सारे क्वेश्चन दिखा देता हूँ और आप सभी को ईमानदारी से खुद से सॉल्व करना है और बताना है कमेंट में जितने भी यहाँ पे क्वेश्चन है, 7 या 8 क्वेश्चन है, इसमें से आपने कितने क्वेश्चन सॉल्व किए। खुद से करोगे तो आपको ज़्यादा फायदा होगा और आपका कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होगा। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, अभी आप सभी को देखना है और खुद से करना है। पहला क्वेश्चन ये है, आप देख लीजिए। सेकंड क्वेश्चन आपका ये है, थर्ड क्वेश्चन आपका ये है और फोर्थ क्वेश्चन आपका ये है और फिफ्थ है आपका ये क्वेश्चन है, सिक्स्थ क्वेश्चन ये है और सेवन्थ है आपका ये। तो सात ही क्वेश्चन यहाँ पे हैं। तो ये सभी क्वेश्चन आप पहले खुद से करें या मेरे क्वेश्चन करने से पहले एक बार पॉज करना और खुद से टाइम देके करना और देखना कि आप कितने क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व कर पा रहे हो। तो आपके सामने पहला क्वेश्चन है। अब मैंने आपको बताया है कि आपका क्वेश्चन क्या पूछा गया है यहाँ पे, पहले ये पढ़ लेते हैं। Select the option in which the number share the same relationship as that shared by the given pair of number. तो आपको ये बताना है कि यहाँ से ऑप्शन ऐसा सेलेक्ट करना है जो आपका सेम रिलेशनशिप यहाँ पे शेयर करता है, यानी कि जो भी पैटर्न आपका यहाँ है वही आपका ऑप्शन में होना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, जैसे आप देखोगे यहाँ पे चालीस नौ है तो हम नंबर के नज़दीक जाने की कोशिश करते हैं, या आप देखोगे स्क्वायर करके नंबर के नज़दीक जाने की कोशिश करते हैं, या हम यहाँ पे क्यूब, यहाँ पे स्क्वायर, ये सारी चीज़ें हम करते हैं। और मल्टीप्लाई भी हम यहाँ पे करते हैं, मल्टीप्लाई से उसके नज़दीक जाते हैं। अब ऐड, ऐड करके हम यहाँ पे देखते हैं, माइनस करके यहाँ पे हम देखते हैं नंबर को। तो ये सारे ऑपरेशन हम यहाँ पे करते हैं। अब यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात यह है, जब भी आपने देखा होगा एनालॉजी के जो अभी लेटेस्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें यहाँ पे एक नोट लिखा रहता है, नोट लिखा होता है जिसमें ये आपको बोला जाता है कि नंबर को ब्रेक नहीं करना है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नोट नहीं लिखा गया, तो इसका मतलब यहाँ पे आप डिजिट को ब्रेक करके भी अपना लॉजिक लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप डिजिट को ब्रेक भी कर सकते हैं। अब देखोगे आप सभी ने क्वेश्चन किया होगा, आपने देखा होगा कि अगर मैं ये बोल सकता हूँ कि अगर 40 और 9 को देखता हूँ तो मैं सोचता हूँ कि इनको एक तो नज़दीक जा सकता हूँ मल्टीप्लाई करके, जैसे 9 चक्को 36 करूँगा प्लस 4 ऐड करूँगा 40 आ जाएगा, या 9 पंचे 45 करूँगा माइनस 5 करूँगा 40 आ जाएगा। लेकिन आप ऑप्शन ऐसे देखोगे आपको ऑप्शन यहाँ पे ऐसे नज़र नहीं आएंगे, ठीक है। सेम जैसे हम यहाँ पे करें, जैसे 9 चक्को 36 किया तो क्या 5 चक्को 20 प्लस 60 हो गया, यहाँ पे बड़ा नंबर है। ऐसे 4 देखोगे, देखते ही आपको समझ में आ जाएगा इस तरीके से मल्टीप्लाई नहीं है। दूसरा आप ये देख सकते हो कि 40 प्लस 9 आपको उनपचास दिख रहा है, जो कि आप बोल सकते हो ये आपका 7 का स्क्वायर है। ऐसे ही ऑप्शन आप देखोगे, ऑप्शन में आपको पैंसठ, एक सौ चौबीस, चौरानबे, एक सौ छः, तो स्क्वायर भी आपको नज़र नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे जो पैटर्न है वो आप ज़रूर ध्यान में रखना और इसे नोट भी करना। यहाँ पे अभी प्लस माइनस ऐसा कुछ पैटर्न नहीं है। आप देखोगे यहाँ पे अगर आप इन दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करते हो, 40 इंटू नौ, तो आप देखोगे आपको कितना मिला, नौ चक्को छत्तीस, तीन सौ साठ मिला। ऐसे आप देखोगे ऑप्शन में दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करो, यहाँ नहीं मिल रहा है, यहाँ भी आपको ये नहीं मिल रहा है, लेकिन आप थर्ड ऑप्शन को अगर चेक करोगे तो आप देखोगे नब्बे इंटू अगर आप चार कर रहे हो तो यहाँ भी आपको क्या मिल रहा है, थ्री सिक्सटी मिल रहा है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आपको ध्यान में भी रखना है, इस पैटर्न को भी आपको ध्यान में रखना, आगे भी आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगर आप खुद से करोगे तो और भी आप यहाँ पे सोच सकते हो। देखो एक पैटर्न यहाँ पे और यहाँ पे नजर आ रहा है। अगर आप देखो चालीस में, चालीस में सेकंड वाले नंबर का द, दस गुना ऐड कर तो दस नंबर नब्बे, तो आप देखोगे नब्बे प्लस चालीस कितना आया, एक सौ तीस आया। ऐसे ही आप देखोगे थर्ड ऑप्शन में देखोगे नब्बे में सेकंड नंबर का दस गुना, चार गुना दस करते हो तो यहाँ भी आप देखोगे दस चक्को चालीस, वन थर्टी नज़र आ रहा है। तो ये भी आप यहाँ पे सोच सकते हो, लेकिन ये लॉजिक आपको ध्यान में रखना है क्योंकि इसी तरीके से ये और भी आगे पूछा जा सकता है। क्योंकि हम जैसे ऐड करते हैं, कभी हम यहाँ पे ये भी कर सकते थे, देखो चालीस में से नौ करते इकतीस आता तो हम बोलते इकतीस प्राइम नंबर है, ये भी आप देखते, लेकिन आपको ऑप्शन में भी देखना है, उसी तरीके का पैटर्न होना चाहिए। और मैंने आपको यहाँ पे सीक्वेंस भी बताई है एनालॉजी में, जो आपको यहाँ पे प्रायोरिटी वाली लिस्ट मैंने आपको बताई है, उस तरीके से भी आपको देखना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपका राइट आंसर क्या है, थर्ड ऑप्शन है। तो काफ़ी लोगों ने ये क्वेश्चन कर लिया होगा, जिन्होंने नहीं करा है तो वो एक बार इसको नोट जरूर कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है 72 का 27 है और आपको ऑप्शन से बताना है। अब देखो यहाँ पे आप ये देखोगे कि 72 का 27 है, या तो 27 से 72 पे जाओ या 72, आप ये भी बोल सकते हो कि इस 72 27 जो है ये इसका उल्टा है, यानी कि आप देखोगे सेवन टू टू सेवन, लेकिन ऑप्शन में ऐसा आपको नज़र नहीं आ रहा है। दूसरा आप यहाँ पे देख सकते हो कि और क्या हो सकता है। अब आप देखोगे यहाँ पे 27 है तो नौ तिया सत्ताईस होता है। अब आपको 9 चाहिए, डिजिट को ब्रेक भी कर सकते हो। यहाँ पे ऐसा नोट नहीं लिखा हुआ है जैसे आप देखोगे पहले लिखा जाता था। तो आप डिजिट को ब्रेक करके अब ये 9 कहाँ से आएगा, यहीं से सोचना है जो नंबर आपके सामने दिया हुआ है। आप देखोगे अगर आप सात प्लस दो को ऐड करते हो तो आपके पास 9 आता है, इसे 3 से मल्टीप्लाई करते हो तो आपके पास 27 आता है। अब ऑप्शन में आप देखोगे सात दो नौ, नौ को पाँच से मल्टीप्लाई करने में पैंतालीस आ रहा है, तो ये ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। आगे आप देखोगे पाँच प्लस छः, इस ऑप्शन को चेक करोगे फाइव प्लस सिक्स, यहाँ पे इलेवन आया, इसे तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ गया, थर्टी थ्री आ गया। तो आपका राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आया होगा कैसे हमने यहाँ पे किया। पैटर्न को ज़रूर ध्यान में रखना, अच्छे क्वेश्चन है, और देखना कि आपने कितने क्वेश्चन किए, सात क्वेश्चन में से कितने आपने सही किए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है आप देखोगे यहाँ पे सेलेक्ट द वही है क्वेश्चन तो पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप देखोगे 25 चाहिए, अब 72 से 25 आप कैसे जा सकते हो। एक तो आप ये बोल सकते हो कि 25 या 75 करूँ फिर 3 माइनस कर दो 72 आ जाएगा, लेकिन आप देखो यहाँ पे 8 या 24 30, आपको नंबर ही आसपास ही नहीं दिख रहे हैं ऐसे मल्टीप्लाई करके, 36 यहाँ तो नंबर ही कम है तो ये ऐसे आपको नज़र नहीं आ रहा है। और क्या हो सकता है आप देखो और मैंने आपको बताया जैसे 25 आपको नज़र आ रहा है तो ये 25 आपका मैंने कहा स्क्वायर क्यूब के लॉजिक भी हो सकते हैं। अब आपने कहा 25 है तो ये 5 का स्क्वायर है, अब 5 कहाँ से आएगा, आपको पैटर्न बनाना है तो इन्हीं से सोचना है, इसी क्वेश्चन से आपको जो यहाँ पे दिया है इससे सोचना है। आप ये कह सकते हो कि 7 में से यानी कि इनका जो डिफरेंस है 7 और 2 का जो डिफरेंस है, ठीक है, इन दोनों नंबर का जो डिफरेंस है वो 5 आता है और इसका स्क्वायर आपको क्या दिया गया 25। तो यहाँ पे देख लो 8 और 6 का डिफरेंस कितना है, 2 है, 2 का स्क्वायर 8 नहीं होता है। 5 और 4 का डिफरेंस 1 है, यहाँ भी नहीं होता है। यहाँ आप देखोगे 8 और 2 का डिफरेंस 6 है, 6 का स्क्वायर 36 होता है, तो ये आपका हो जाएगा, आप देखोगे 28, 8 और 2 का डिफरेंस आपको 6 आया तो 6 का स्क्वायर 36 हो गया, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पे सोच सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे भी आप ध्यान में ज़रूर रखना, नोट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब यहाँ देखो, यहाँ पे क्या है, 76 का 69 है, 49 का 45 है, 69 का क्या होगा। अब आप सभी ने क्वेश्चन क्या होगा, आप देखोगे नंबर आसपास है, आप एक बार डिफरेंस देख लो। अगर आप देखो 76 और 69 के बीच में आप डिफरेंस देखते तो आपको डिफरेंस कितना नज़र आ रहा है, आप यहाँ पे बोलोगे 77 का डिफरेंस, यानी कि माइनस सात करता हूँ तो 69 आ रहा है। और 49 और 45 के बीच में देखो क्या डिफरेंस है, यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे तो हमने 4 किया तब 45 आ रहा है। अब या तो ऐसा पैटर्न होता है कि फिक्स्ड यहाँ पे डिफरेंस हो, वो तो आसानी से आप देख लोगे, जैसे सभी में 7 7 का हो सकता है, सभी में 4 4 का हो सकता है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ 7 का है, यहाँ 4 का है। अब सोचो क्या पैटर्न यहाँ पे हो सकता है, जो आपको नंबर दिए गए हैं उनके आसपास ही सोचो, उन नंबर में से ही कुछ हो सकता है। अब देखो अच्छा पैटर्न है, इसे भी आप ध्यान में ज़रूर रखना। आप देखोगे यहाँ पर माइनस सात जो है ना, ये वाला नंबर है जो आप देखोगे इसमें पहला नंबर, पहला नंबर क्या है इसका, यहाँ पे 7, देखो ये इकाई ढाई का अंक है, ढाई का अंक को माइनस कर रहे हैं यहाँ पे 7, और ऐसे ही आप यहाँ भी देखोगे ये 4 है, 4 माइनस कर रहे हैं तो 69 में से आप क्या माइनस करोगे, ढाई का अंक आपका 6, तो 6 माइनस करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, ये आपको माइनस करना है ये वाला नंबर, तो आप देखो कितना मिलेगा यहाँ पे आपको 63 मिल जाएगा। तो इसका राइट आंसर आपका क्या है, 63 है। तो अच्छा क्वेश्चन है, ये आपको देखना है कि अच्छा क्वेश्चन है। और आप ये भी देख सकते हो कि डिजिट से लेके यहाँ पे जो इस बार माइनस किया है एक ही डिजिट को लेके माइनस किया है, कभी हो सकता है सेकेंड डिजिट को लेके माइनस कर ले, यहाँ पे जैसे 6 माइनस किया, यहाँ 9 माइनस किया, यहाँ आपका 9 माइनस, इस तरीके से भी आपका हो सकता है, लेकिन यहाँ पे जो पैटर्न है वो आपका ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखो इस क्वेश्चन को करो, 23 से 27 से आप कहोगे कि यहाँ पर डिफरेंस 4 का है, लेकिन आप देखोगे ऑप्शन में आपको कहीं भी डिफरेंस 4 का नहीं दिख रहा है। यहाँ 10 का डिफरेंस है तो ये डिफरेंस वाला तो नहीं है। आप इनको सम करके देख सकते हो, सम करोगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा 50, और यहाँ देखोगे ऐसा 50 आपको बराबर सम भी नहीं मिल रहा है, यहाँ 40 मिल रहा है, ये सम वाला भी नहीं मिल रहा है, तो ये पैटर्न भी यहाँ पे नहीं हो सकता। और आप देख सकते हो कि मल्टीप्लाई करके यहाँ पे देख सकते हो, सात तीन इक्कीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, तीन एकम तीन, पाँच पच्चीस पच्चीस पाँच कम पाँच, यूनिट मल्टीप्लाई करके भी आपका नहीं आ रहा, मल्टीप्लाई वाला भी नहीं है। और क्या पैटर्न हो सकता है, आप देखोगे सत्ताईस है तो नौ तिया सत्ताईस हो सकता है। अब देखो नौ तिया सत्ताईस है तो कैसे होगा यह हमें देखना है। तेईस और सत्ताईस, हम ये कह सकते हैं अगर सत्ताईस चाहिए तो आप देखोगे इस बार इस डिजिट को हम नौ से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें क्या मिल जा रहा है, सत्ताईस मिल जा रहा है। इस वाले डिजिट को, यूनिट डिजिट को, इकाई वाले अंक को हम नौ से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। और इससे पहले वाले में देखा आपने वो माइनस किया था, यहाँ पे मल्टीप्लाई है। तो ऐसे आप देखोगे ऑप्शन देखोगे यहाँ पे आप पाँच नौ पंचे पैंतालीस ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये वाला आप ऑप्शन हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। आप देखोगे पंद्रह को मल्टीप्लाई करते हैं पैंतालीस चाहिए तो इसे हम नौ से मल्टीप्लाई करते हैं तो नौ पंचे पैंतालीस आता है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। तो इस तरीके से भी यहाँ पे पैटर्न है और आप अगर खुद से भी करेंगे तो आपको भी समझ में आएगा कि और क्या पैटर्न हो सकता है। और जो आंसर है आंसर यही है, तो इसलिए खुद से ज़रूर करना। अगर किसी क्वेश्चन में अलग पैटर्न आता है, क्योंकि मैं जैसे सोच रहा हूँ वैसे आप ना सोचें, आप अलग तरीके से आपके माइंड में कोई इजी पैटर्न आ जाए, यानी कि कुछ भी पैटर्न आपके आ सकता है। आप सोचोगे यहाँ पे कहीं पर प्लस करके हो जाएगा, अब मेरे माइंड में ये आया, मैंने ये बता दिया आपको, तो आपको जैसे कोई अलग पैटर्न आता है तो उसे भी कमेंट कर देना है और लोग भी देखेंगे तो उन्हें भी पता चलेगा कि ये पैटर्न भी यहाँ पे हो सकता है। आंसर आपका थर्ड ऑप्शन है, ऑफिशियल आंसर है, तो यही आंसर आपके आने चाहिए। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पचास का एक सौ तीस है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखो कई लोगों से ये भी नहीं होगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सभी से नहीं होगा, सभी मतलब कुछ लोगों से तो सारे क्वेश्चन हो गए होंगे, किसी से एक नहीं होगा, किसी से दो नहीं हुए होंगे, किसी से ये तो सबसे हो गया होगा, किसी से ये भी नहीं हुआ होगा। ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है और कभी-कभी ऐसा हो जाता है, इजी पैटर्न भी वहाँ पे एकदम से नहीं आ पाता। अब देखो पहला इसमें सम वाला है, कुछ नहीं है। देखो पचास एक सौ तीस, इसका सम कितना आया, एक सौ अस्सी आया। ऑप्शन से देखोगे, सेकेंड ऑप्शन देखोगे साठ और एक सौ बीस का सम जो है आपका एक सौ अस्सी है, तो इसका राइट आंसर सेकेंड है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखो लास्ट क्वेश्चन है, 29 से 61 चाहिए, 47 से आप देखो 15 से 33। अब देखो नंबर आपका यहाँ पे जो नंबर आप देखोगे ना उनतीस इकसठ है, यानी कि पहला वाला छोटा है बाद वाला बड़ा है। यहाँ भी आप देखोगे पहला वाला छोटा है बाद वाला बड़ा है, तो कहीं ना कहीं मल्टीप्लाई हो सकता है, मल्टीप्लाई करके उस नंबर पे जा सकते हैं। लेकिन इससे पहले आप देखोगे ना यहाँ आपको क्या मिलेगा, जैसे आप देखोगे यहाँ तेईस सत्ताईस है, ये भी आपका सेम है, लेकिन आप यहाँ देखोगे इसमें आप देखोगे seventy six seventy two twenty five में यहाँ ऐसा नहीं है, मतलब एक सीक्वेंस नहीं है। यहाँ आप देखोगे यहाँ अट्ठाईस आंसर कौन सा आ रहा है, थर्ड ऑप्शन, जबकि ये छोटा है ये बड़ा है, इस तरीके से नहीं है तो मल्टीप्लाई करके ऐसे नहीं जा पा रहे। तो आपको समझना है कि और ऐसे लॉजिक हो सकते हैं जहाँ पे हम जो डिजिट्स हैं उनका यूज कर रहे हैं। यहाँ पे आप देखोगे इसका आंसर क्या है, देखो पंद्रह से तैंतीस आप जाओगे, नंबर पे जाना है तो आप बोलोगे पंद्रह दूनी तीस, तीस प्लस तीन करूँगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा, थर्टी थ्री आ जाएगा। ऐसे ही उनतीस आपका देखोगे, इसमें आप करोगे उनतीस दूनी अट्ठावन, अट्ठावन में आप तीन ऐड करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, तीन ऐड करोगे तो आपको सिक्सटी वन मिलेगा। ऐसे ही आप देखोगे सैंतालीस दूनी आप करोगे नाइन्टी फोर आएगा, फोर्टी सेवन इंटू टू करोगे तो आपको 94 मिलेगा और इसमें आप तीन ऐड करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, 97 मिल जाएगा। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन होगा। तो इसका राइट आंसर फोर्थ ऑप्शन है। तो ये क्वेश्चन आपका number Analogy के क्वेश्चन पूछे गए थे। तो यहाँ पे कई कई क्वेश्चन में आपने सीखा होगा कि कैसे ये पैटर्न भी हो सकते हैं, अलग पैटर्न आपने यहाँ पे देखे होंगे। अच्छे क्वेश्चंस थे, इन्हें ध्यान में रखना। और अगर आपको इसमें से ऐसा लगता है कि जो क्वेश्चन आपको नोट करने वाला है तो उसे आप नोट ज़रूर कर लेना। मैंने आपको बोला एक Reasoning की आप ऐसी कॉपी बना सकते हो जिसमें आप जो भी ये पैटर्न वाले क्वेश्चन होते हैं, अच्छे क्वेश्चन होते हैं, इन्हें आप नोट कर सकते हो। ठीक है, तो इसे नोट कर लेना जो भी आपको अच्छा क्वेश्चन लगता है, और फिर इनकी प्रैक्टिस आप करते रहना। तो ऐसे ही हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो आपको इससे पहले वाली क्लास ज़रूर देखनी है, जैसे Reasoning की ये थर्ड क्लास थी, जो Reasoning की सेकंड है, Reasoning की फर्स्ट है। क्लासेस तो आपको जो भी चैनल पे है प्रैक्टिस के लिए देखनी है, मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, लेकिन जो अभी की ये क्लासेस आएंगी इसमें आपको लेटेस्ट क्वेश्चन मिलेंगे और अच्छे क्वेश्चंस मिलेंगे, नए क्वेश्चंस आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।